नमस्कार दोस्तों, अगर हमें अपने ज़मीन की नपाई करानी है, मतलब हमें अपने ज़मीन का सीमांकन कराना है कि हमारी ज़मीन कितनी है और कहां से लेकर कहां तक है, तो इसके लिए जो है हमें ऑनलाइन ही एक चालान काटना होता है, जो कि आप हंड्रेड रुपीज़ का जो है काट सकते हैं। इसके लिए आप गूगल क्रोम पर आएंगे, आप बिना चालान के जो है अपनी भूमि का सीमांकन मतलब उसकी नपाई जो है नहीं करा सकते हैं। गूगल पर आएंगे और यहाँ पर देख सकते हैं हम ट्रे, mp treasury करके जो है सर्च कर देंगे। आप चाहें तो ट्रेजरी करके भर सर्च कर सकते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं साइबर ट्रेजरी, हमें फर्स्ट नंबर पर क्लिक करना है। इस पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो हमारे सामने इस तरीके का ऑफिशियल वेबसाइट खुलकर आ जाएगा। इसका लिंक जो है आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। उस पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो आप सीधा ही यहाँ पर पहुँच जाएंगे। और यहाँ पर आने के बाद दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ, आपको जो है सीमांकन के लिए अगर चालान काटना है या फिर किसी भी चीज़ के लिए पुलिस वेरिफिकेशन के लिए उसका भी चालान यहीं से कटता है। तो हम सीमांकन का चालान जो है काट के दिखाने वाले हैं। तो हम यहाँ पर साइबर ट्रेजरी पर आएंगे और हम इस पर जो है क्लिक कर देंगे। इस पर जैसे ही क्लिक करेंगे दोस्तों हमारे सामने इस तरीके का नेक्स्ट पेज खुल के आ जाता है। हमसे पूछता है अगर हम पहले से ही रजिस्टर्ड हैं तो हम रजिस्टर्ड यूजर पर क्लिक करेंगे, लेकिन अगर हम पहली बार आ रहे हैं यहाँ पर तो हम यहाँ पर अन रजिस्टर्ड यूजर पर क्लिक करेंगे। हमारे सामने इस तरीके के ढेरों ऑप्शन खुलकर आ जाते हैं। इसके बाद देख सकते हैं दोस्तों हमें क्या करना है। यहाँ पर सीमांकन का चालान काटने के लिए हमें यहाँ पर एक ऑप्शन ढूंढना है। यहाँ पर देख सकते हैं ट्राफिन सॉरी चालान एंड टैक्स, हमें इस पर रेवेन्यू का एक ऑप्शन मिलता है, इस पर क्लिक करेंगे। इसके बाद देख सकते हैं दोस्तों मैं जैसा ही आपको बताता हूं वै बिल्कुल वैसा ही आपको सेम फिल कर देना है। हम यहाँ पर आएंगे और यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर डीलर का नाम हमें लिख देना है, मतलब किसके नाम से जो है हम चालान काटना चाहते हैं उसका नाम यहाँ पर डाल देंगे। और यहाँ पर ऑफिस के नाम में मतलब जहाँ भी हमारी दुकान है आप उसका नाम डाल सकते हैं, या फिर तहसील का नाम भी यहाँ पर डाल सकते हैं जो भी है। तो हम यहाँ पर डाल देते हैं जो भी हमारा तहसील है। तो हम यहाँ पर लिखते हैं तहसील, और तहसील जो भी है हम उस गांव का नाम जो है डाल देंगे। इसके बाद हम यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करेंगे यहाँ पर। इसके बाद नीचे पर आएंगे और एड्रेस डिटेल्स ऑफ पेज, तो हमें यहाँ पर आ जाना है। इसके बाद यहाँ पर हम जो है कुछ क्या डालेंगे, यहाँ पर देख सकते हैं हम एड्रेस पर गांव का नाम डाल देंगे। इसके बाद स्ट्रीट रोड पर हम जो है क्या डालेंगे। दोस्तों आप ध्यान से देखिए आपको यहाँ पर क्या डालना है। यहाँ पर हमें खसरा नंबर डालना है, यहाँ पर हमें जो है स्लैश लगा लेना है, लेकिन डॉट वगैरह कुछ भी नहीं डालना है। इसके बाद रकबा नंबर, जिस भी हम खसरा नंबर और रकबा नंबर का चालान काटना चाहते हैं। इसके बाद यहाँ पर टाउन या सिटी का नाम डाल सकते हैं। इसके बाद हम यहाँ से स्टेट सेलेक्ट कर लेंगे, जो भी हमारा स्टेट है हम यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे। Then इसके बाद यहाँ पर हमारा जो भी डिस्ट्रिक्ट लगता है हम डिस्ट्रिक्ट यहाँ से सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद हम यहाँ पर पिन कोड फिल कर देंगे।
फिर नीचे की तरफ आएंगे और यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों अदर डिटेल्स पर हम क्या डालेंगे। यहाँ पर जो है हम एक मोबाइल नंबर डाल देंगे, हम अपने कस्टमर का यहाँ पर मोबाइल नंबर डाल देंगे। अगर हम अपना खुद का कर रहे हैं तो हम यहाँ पर अपना खुद का ही मोबाइल नंबर डाल लेंगे। इसके बाद देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पर हमें ईमेल आईडी भी डालना पड़ता है, तो हम यहाँ पर हमारी जो भी ईमेल आईडी है वो डाल लीजिए। इसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों हम यहाँ पर ईमेल आईडी फिल कर देते हैं। इसके बाद यहाँ पर फॉर्म का हम डेट सेलेक्ट करेंगे, मतलब हम आज चालान कट रहे हैं तो हम आज का ही एक डेट सेलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पर कैलेंडर से उस डेट को जो है सेलेक्ट कर लेंगे। इस पर जैसे ही सेलेक्ट करेंगे सारा डेट यहाँ पर आ जाता है। फिर इसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं टू डेट पर हम क्या करेंगे, टू डेट पर जब तक के लिए हम इस चालान का वैलिडिटी रखना चाहते हैं, मतलब अगले महीने के सेम इसी तारीख को हम सेलेक्ट कर लेंगे, मतलब एक महीने का टोटल हम इस चालान को एक महीने तक ही यूज कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर आएंगे और हमें यहाँ पर एक कोड डालना है। ये कोड बहुत ही ज़रूरी होता है दोस्तों। अगर आप जो है यहाँ पर अलग-अलग प्रकार से कोड डलते हैं, अगर आप पुलिस वेरिफिकेशन के लिए करते हैं या अगर ज़मीन का सीमांकन के लिए करते हैं तो सबके लिए अलग-अलग हैं। हम यहाँ पर देख सकते हैं ज़मीन के सीमांकन के लिए हमें यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों, मैं आपको जो भी बताता हूँ एकदम वही आपको यहाँ पर डालना है। देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों, अगर हम सीमांकन के लिए डाल रहे हैं तो यहाँ पर जीरो जीरो टू नाइन, यहाँ पर double zero one zero six four zero, यहाँ पर देख सकते हैं receipt and request of survey and settlement. हमें इस वाले को सेलेक्ट कर लेना है। इसको मैं जूम करके भी दिखा देता हूँ, हमें इसी को सेलेक्ट करना है। इसके बाद हम यहाँ पर पर्पस लिखेंगे कि हम किस पर्पस से जो है इस चालान को जो है भर रहे हैं, मतलब पे कर रहे हैं। दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ, पे करना और चालान काटना अलग-अलग चीज़ें होती हैं। तो हम यहाँ पर किसी भी चालान को पे कर सकते हैं, जिसे हम शुद्ध भाषा में मतलब गांव की भाषा में काटना भी कह देते हैं। इसके बाद यहाँ पर हम अमाउंट डालेंगे सौ रुपये। इसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं पेमेंट गेट भी सिलेक्ट करेंगे। इससे पहले हमें अपने चालान को ऐड करना होगा, तो हम यहाँ पर क्लिक here add चालान पर क्लिक करके हम अपने चालान को ऐड कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर हम किस बैंक से जो है पेमेंट कर सकते हैं, सॉरी हम यहाँ पर यूपीआई पेमेंट ले लेते हैं। इसके बाद यहाँ पर आएंगे और यहाँ पर कंफर्म करेंगे। देन देख सकते हैं दोस्तों, कंफर्म करने के बाद हमें यहाँ पर सबमिट के बटन पर क्लिक जैसे ही कंफर्म करेंगे तो हमें यहाँ पर कैप्चा फिल करने के लिए आता है। हम कैप्चा को सेम ही फिल कर देंगे। इसके बाद सबमिट के बटन पर क्लिक करेंगे, हम यहाँ पर जो है इसे ओके कर देंगे। जैसे ही हम यहाँ पर ओके करेंगे, हम यहाँ पर फिर से जो है ओके कर देंगे। हमारे सामने यूटीआर नंबर जनरेट हो चुका है, हम इसको कहीं कॉपी करके रख लेंगे। इसके बाद थोड़ा सा वेट करेंगे दोस्तों। इसके बाद हमें यहाँ पर क्या करना है, देख सकते हैं दोस्तों अदर पेमेंट मेथड। अब हम इस पर जैसे ही क्लिक करेंगे, हम इसी पर क्लिक करेंगे। इसके बाद हमारे सामने इस तरीके का पेज आता है। यहाँ पर देख सकते हैं हमारा नाम, email ID, mobile number, UTR number सब कुछ देखने को मिलता है, पे पर क्लिक करेंगे। इसके बाद हमसे यहाँ पर पूछता है हम credit card, debit card, net banking, UPI या क्यूआर किसके माध्यम से जो है हम पेमेंट करना चाहते हैं। तो मैं यहाँ पर क्यूआर के माध्यम से पेमेंट करेंगे, इस पर क्लिक करेंगे। देन इसके बाद नीचे आएंगे, जनरेट यूपीआई क्यूआर कोड, हम इस पर क्लिक करेंगे तो हमारे सामने एक क्यूआर कोड आ जाता है। इस क्यूआर कोड को हम अपने फ़ोन पे, गूगल पे, पेटीएम से हम स्कैन कर लेंगे। स्कैन करने के बाद हमें यहाँ पर कुछ भी नहीं करना है, ना ही बैक करना है, ना ही रिफ्रेश करना है। जैसे ही यहाँ पर पेमेंट होगा ये ऑटोमेटिक ही रीडायरेक्ट हो जाएगा। इसके बाद हमारे सामने जो है चालान की कॉपी खुल के कुछ इस तरीके की दोस्तों देख सकते हैं आ जाती है। आप यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों, हम इसे थोड़ा सा ऊपर की तरफ स्क्रॉल करते हैं, हमारे सामने इस तरीके के चालान की कॉपी आ जाती है। हम इसको चाहें तो अब यहाँ से प्रिंट कर सकते हैं या सेव कर सकते हैं और इसे अपने यूज में ला सकते हैं। अगर आपके पास प्रिंटर है तो आप इस चालान की कॉपी को प्रिंट कर लीजिए, वरना आप इसे सेव कर लीजिए। सेव करके किसी की भी व्हाट्सएप में डाल दीजिएगा, वहां से आप प्रिंट करा सकते हैं। इसके बाद आप अपना सीमांकन के लिए जो है अप्लाई कर सकते हैं। सो दोस्तों यही रही वीडियो। वीडियो पसंद आया वीडियो को लाइक एंड चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी और टॉपिक के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।